देखिए, मैं थोड़ा सा जो मैं सोचता हूँ और गुजरात को जो मैंने देखा है नज़दीक से, मेरा ऐसा मानना है कि संघ को लेकर हम लोग बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूएशन कर रहे हैं संघ का। मैं नहीं मानता संघ का कोई बहुत, देश की जो राजनीति है उसमें संघ के महत्व को मैं उतना आ, उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देता कि संघ चाहे तो चुनाव जितवा सकता है। संघ, ये पूरी जो सरकार है, ये पूरा जो आभा मंडल है, ये संघ का नहीं है। आप मुझे ज्ञानेश जी बताएं कि भागवत साहब आखिरी बार गुजरात कब गए थे? वो नहीं बता पाएंगे। वो ये बता देंगे कि नागपुर में आखिरी बार कभी थे, या मध्य प्रदेश में तो हर चौथे दिन रहते हैं। संघ को मैं 2002 से देख रहा हूं, संघ को और वीएचपी को दोनों को बुरी तरह मार्जिनलाइज कर दिया था वहां, और गुजरात में जो जीत है पूरी की पूरी, उसमें संघ का कोई रोल नहीं है। मतलब मैं, मेरा ऐसा मानना है, संघ का समर्थन मौन हो सकता है, संघ ने विरोध नहीं किया ऐसा हो सकता है, पर संघ के कारण मोदी जी की सरकार गुजरात में बनती है ऐसा मैं नहीं मानता। उन्होंने संघ को, वीएचपी को, जितने फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वहां, मतलब भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष कौन है ये लोगों को पता ही नहीं है वहां। मतलब अभी तो खैर पता है सी आर पाटिल को लेकर, पर एक जो व्यक्ति है पूरे देश में जिसने अपने आप को स्थापित किया हुआ है वो नरेंद्र मोदी हैं। मतलब उन्होंने तो भारतीय जनता पार्टी को भी पीछे छोड़ रखा। मैं नहीं मानता कि संघ में या भागवत में जो उन्होंने एक बात कही ज्ञानेश जी ने, वो ये कही कि जेड सिक्योरिटी का मतलब अब उनको समझ में आया है कि जेड सिक्योरिटी और सैटेलाइट फोन होने का कितने फायदे हैं और कितने नुकसान हैं। या पेगासस स्मॉल, उन्होंने पेगासस का भी कहा है ज्ञानेश जी ने कि जो मिनी पेगासस है उसका क्या भूमिका संघ के ऊपर अभी चल रही है। बहुत इंपॉर्टेंट है जो इन्होंने इंफॉर्मेशन शेयर की ज्ञानेश जी ने। वो मैं जो देख रहा हूं, मैंने जो अपनी बात जो शुरू में कही उसको कह रहा हूं कि संघ को लेकर हम लोगों को बहुत ज्यादा, संघ का उद्देश्य हिंदुत्व है, मोदी जी का उद्देश्य सत्ता है, और सत्ता में उनको सबको साथ लेकर चलना है, जिसमें एससी एसटी भी हैं, दलित भी हैं और अब तो पसमंदा मुस्लिम भी हैं। तो इसलिए आप दोनों के रास्ते, हिंदुत्व के मामले में मोदी जी का एस्पिरेशन ये हो सकता है कि हिंदू राष्ट्र हो, पर उनका सत्ता के बिना वो हिंदू राष्ट्र भी स्थापित नहीं कर सकते। और मोहन भागवत ये जानते हैं कि, मुझे ये बताइए कि कांग्रेस इतने सालों तक सत्ता में क्यों नहीं रही जबकि संघ इतना पावरफुल था?
मतलब संघ कांग्रेस को सत्ता से क्यों नहीं हटा पाया? और 2004 में अटल जी की सरकार इतना अच्छा काम करते हुए भी क्यों चली गई? और 99 में जितनी सीटें मिली थी बीजेपी को गुजरात से, मोदी जी के राज में 2004 में वो सीटें आधी क्यों रह गई लोकसभा की? तो बहुत सारे कारण हैं। मैं एक जो चीज रविकांत जी के के लिए छोड़ना चाहता हूं बहस में, वो ये कि मायावती ने 2022 के इलेक्शन में 13 परसेंट वोट लिए, वोट शेयर 13 परसेंट है, हालांकि उनकी सीट एक है और third largest party, third largest vote share है मायावती का। उत्तर प्रदेश का जो दलित वोट बैंक है जो मायावती के साथ है 13 परसेंट जो है, वो इस समय डिसाइसिव मूड में है और वो 13 percent vote bank, vote share Mayawati से छूट कर कहां जाएगा, इसकी चिंता भारतीय जनता पार्टी को है। मैं फिर दोहरा रहा हूं कि मायावती का 13 percent vote share, Muslim vote share और दलित, ये जो पिछड़े वर्ग का जो वोट शेयर है, इसका जो पोलराइजेशन है उत्तर प्रदेश में और बिहार में, ये पूरी की पूरी राजनीति को बदलेगा। मोहन भागवत के बयान पर नाराजगी बीजेपी में सिर्फ इसीलिए है कि वो गलत समय पर सही चीज बोलते हैं। बिहार के चुनाव की पूर्व संध्या पर उन्होंने रिजर्वेशन का मुद्दा उठा दिया और बीजेपी हार गई वहां। अभी उन्होंने ये उठा दिया विधानसभा चुनाव के ठीक पहले। उन्होंने उन्होंने कहा ठीक है, पर उन्होंने गलत समय कहा, जो भारतीय जनता पार्टी के लिए नुकसान की बात है। इसलिए मेरा ऐसा मानना है कि संघ जो है पूरी तरह से मार्जिनलाइज और कर दिया जाएगा। मोदी जी के एजेंडे में पहले से ही वो मार्जिनलाइज्ड है, कुछ कर नहीं पाएंगे मोहन भागवत, मैं आपको बता रहा हूं, वो बहुत माइनॉरिटी में है संघ में भी, और ये उन्हीं की गलती के कारण है। उन्होंने शुरू में संघ के लोगों को जो सुविधाएं प्राप्त हुई हैं, गाड़ी, घोड़े, बंगले, हवाई जहाज, अत्याधुनिक मोबाइल फोन, ये संघ का चरित्र नहीं रहा है अमरीश जी। ये ज्ञानेश जी बता सकते हैं कि संघ के जो लोगों को जो फाइव स्टार कल्चर आ गया है संघ में, वो संघ के रूट्स में कभी रहा नहीं है। ये पूरी की पूरी जो देन है वो भारतीय जनता पार्टी की सत्ता की है। तो इसलिए ये अब छटपटाहट है उसमें कि संघ पूरी तरह से आ, मुश्किल में फंस गया।
बिल्कुल।
इसलिए मैं मानता हूं कि ये जो चल रहा है ये भारतीय राजनीति के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है मैं गलत साबित हो जाऊं, मैं उसके लिए तैयार हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं।